कि लास्ट लेक्शर्स में आपको सिंपल मैंने यह बताया था कि अब जब HTML की फाइल क्रियेट करेंगे तो उसके अंदर आपने CSS कितने तरीकों से इंप्लिमेट करने हैं आपने CSS की कोड को कितने तरीकों से यूज करने हैं तीग है उसमें एक साइड लाइन और एक्स्टर्न ये तीनों तरीके आप लोगों को आने चाहिए तीगे उसके बाद नेक्स जो मारा स्टेप है कि हमने सेलेक्टर्स जो है ना यह सीखने सेलेक्टर्स होते क्या हैं निसाल के तोर पर मैंने यह एक पैराग्राफ का एक स्टाइल लगाया है जिसमें मैंने उसको कलर क्या दिया ग्रीब और एस यूइश जो भी आप स्टाइलिंग करना चाहते हैं इसमें कर सकते हैं अब इसमें यह देखे यह मैंने स्टार्ट कहां से किया है तीज़े तो इसको इस पेज में जहां जहां पर पी मिलेगा इसके यह क्या करेगा इस स्टाइल को इंप्लिमेट कर देगा इसका कलर ग्रीन कर देगा बैगरां कलर ब्लैक कर देगा डेक्स statement जिस्टिफाइग कर देगा तीख है तो पी एक सलेक्टर है किसी भी element का नाम हो, निसाल के तोर पर अगर मैं इसको A लिख देता हूँ, यहाँ पर A और मैंने इसको A close कर दिया है, तो मैं इसका यहाँ पर A लिखूँगा तो जहाँ जहाँ पर A आएगा, वहाँ पर इसको क्या करेगा हूँ? अब यह, मैंने इसका कलर क्या किया है, ग्रीन कर दिया है, मैं चाहता हूँ कि जब यह माउस इसके उपर आए, इसका कलर जो है, ग्रीन की बज़ाए है, वाइट हो जाए है, यह बाकी मैं जैसे आपका दिल करता है, उसमें एक पैड़ाग्राफ एक स्टैल लगा लिए ना, अब मैं कहता हूँ कि जब हौवर के उपर आए, जब इसका बाउस इसका उपर आए, तो इसका कलर चेह जाए है, पहले तो इसको चेक करते हैं, इसको इसकी चाह पोजिशन है, पहले तो एक पैड़ाग्राप है, उसका बैगराउन कलर लेख के है, टेक्स्ट का कलर ग्रीन है, वार्चरर्म और पैडिंग यसको भी हो, जब इसको पर मांग्स है तो इसका कलर भी है करना चाता हूँ कर थे उप्र, क्पैड्र, कने उसका पी है तो पी यहाँ वने लगा दीically, इस एक और मही आपे लगा देता हूँ ती और इसके आगे ले देता हूँ अब मौस इसको पर लेके गया हूँ इसके कलर क्या हूँ है कि हौवर की उपर आप पूरे का पूरा चेंज कर सकते हैं कि पी के हौवर पे क्या हूँ तो इसमें यह है कि कलर यह है पॉर्ट साइज मैंने कितना दिया हूँ यहाँ पे 60 और यहाँ पर मैं इसको ज्यादा करके 20 पिक्जल कर देखा हूँ अब इसको रिफ्रेश करता हूँ माउस होवर के उपर उसके आप स्टाइल क्या हो रहा है चेंज हो रहा है अब अब इसको क्लिक किया है अब इसका करन क्या हो अब यह एक्टेव हो गया है अब इसको क्लिक करता हूँ इसको मैं इसको मैं स्लेक्ट करता हूँ तो इसका कलर अभी क्या नादर आ रहा है यह वाला वाउस ओपर यह वाला आजाएगा इसका कलर मीचे बासे कर सकते हैं अभी वो टॉपिक नहीं हमारा लेकिन आपको समझाने का मुश्च यह है कि अगर कोई भी आपने एलिमेंट लगाया है जैसे यह कौन सा लगाया है पी तो यह एक सेलेक्टर है अगर मैं यहां पर चाहता हूं कि इसका आईडी दे दूँ इसका क्या दे दूँ इस आईडी का इस आईडी के इस आईडी के इनर एस्टीमेल में जो कुछ भी होगा वो सारे का सारा इसके उपर यह वाली इंपलिमेंट होगा अब आईडी के इसका क्या है अगर आपने आईडी दे दिये इसका फाइदा के है कि फर्ज करें आपके पास इवन और और पेराग्राफ है इवन और और पेराग्राफ है उसके दो डिफरेंट अप्रोचेज है कि इवन का कलर और हो जाए और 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 हो जाए वो फिर नेक्स टेप में आपको सुझाओंगा कि आपने इवन और और को कैसे करना है तिर यसी तरह पेराग्राफ के अ इतने डैस्टेड चाहिड बढ़े गोश्के उसके उपर हमने कैसे इंप्लीमेट गए अभी आपने सिर्फ एक तरीका मैं आपको उठाता हूं तरीका यह है कि हमने इसके उपर इंप्लिमेट करना है कि दो पराग्राफ आजाते हैं एक ना फर्स्ट पराग्राफ और एक ना अभी यह फर्स्ट पराग्राफ के लिए हो गया और यह सेकंड पराग्राफ का यह वाला और सेकंड गार इसके उपर कोई ने इंप्लिमेट हो रहा है क्योंकि इसके और के मिले कुछ भी नहीं रखा है तो यह वार इस तरह आप जब मल्टिपल पैराग्राफ होगे तो आप यह दो प्लास बना लेंगे कापी पेस्ट करते जाएंगे जिसको पहला पैराग्राफ दे देंगे उसके उपर यह वाला इंप्लिमेट हो जाएगा इसके दूसरे के इसके अगर आप सिंपल पी लिख देंगे ना तो उसको जहां पर भी पैराग्राफ नदर आएगा वहां वहां पर क्या करेगा इंप्लिमेट कर देगा सी एसे अप उसका फाइदा क्या है और इसका नुसान यह फाइदा यह है आप एक ही जगा पे है जब आप लगादो यह लगा दो डाट क्या लगा दू ढ़ यहीं पी क्लास है यह क्लास लेक्टर है यह पनसा है लास लेक्टर है यह डाट लगा है मैंने ठीक है इसके साथ क्या लिखाय? डाट लिखाया, तो यहाँ पे आईडी की में क्या लेक होगा? जब लिखेंगे तो css में फिर डाट लिखेंगे जब आइडी लिखेंगे यहाँ पर यहाँ पे हैश साइन यूज़ करेंगे और कोई फरक्न नहीं है। तो ID के जरीए से भी आप इसको CSS इंप्रिमेंट कर सकते हैं .class के जरीए से भी सकते हैं और यह भी खाले हैं। अब एक class के अंदर आप multiple classes add कर सकते हैं। ठीक है एक लास के अदर बैटिप। अमिशाब के तौर पर यह वासरा बीच मैंसे निपाल दो एगा बैदियों से। यह चोटी सी फ्रश्ट पारगाप है तो यह भी किये फ्रस्ट पारगाप है अब यह वाली जो तीर है ना यहरी पीचिंग है इसका नाम मैं रह देता हूँ यह वाली जो तीन की स्टाइलिंग सुभू मैं इसको क्या करते हैं इसका नाम कुछ हो रहा है ठीक है अब अब यह चेक करेंगे जाख तो अब इसको कुछ भी नहीं है जाओ पर दूसको कुछ भी नहीं पर रहे ना इसके फॉर्ट का लचेंज हुआ है जो पर यहां पर यहां है वहां पर पिर भी ऐसी है अगर मैं यहां पर लिक्भूंगा माई स्टाइल स्फेम्डेश देख कर सकते आई डी के अंदर आप दूस्री किलास एड़ कży manufacturing क्लास वाले एट्रीबूट केंदर आप दूस्री किलास क्या कर सकते हैं अब ये ये वाला भी सारा इंप्लिमेंट होगा और यह वाला भी सारा लेकिर इसके दरम्यान में एक स्पेस कम लाजमी देगा ताकि पता चले है यह दिखने रहे हैं अब यह देखें इस नहीं है अगर आप यह डब्ली स्कूल्स बें जाए और यह सी एसस पे क्लिक करें और स्लेक्टर् यह बारे कर सकते हैं यह किसके लिए आप यहां पे लुटी ले देता है। निए पैराग्राफ के अंदर मैं कुछ टायल दाए ताँ इसमें बादा हूं। पैग्राउंड कलर से देना वह ब्लैक तदर से दें अब यह देखें। इसको पैराग्राफ मिले जिदर ना उसका कलर क्या कर दिया है। अब अगर आप कहते हैं कि जितने भी परषाव हो सब का करिकर चा हो। फिर प्रिर क्या होगा आप उसमें एक ही जगह भाड़ी आप उसको जहां पर दुटें और क्या हो। यह सारी इसके आपको और जाके बैगरोंट लिखने की ज़िए हैं तो एक तरीका आप समझ गए हैं इसमें कि आपने CSS को कैसे इंप्लिमेट करना है classes कैसे देनी है फिर group selector भी होता है आप चाहते हैं कि H1 आजए है एच टू आजए या paragraph आजए उसमें जो text हो वो हमेशा centralized हो एक्स क्या हो तो आप comma separated करके इसको क्या कर सकते है इस का मतलब का यह मतलब है कि H1 के लिए भी यही class है H2 के लिए भी यही class है और B के लिए भी यही class है इसी तरह यह आपको अप अपने या अलाइदा अपने अपने है या अपने अलाइदा अपने उसको कठ्ठा कैसे लिग सकते हूँ इसकी मैन इसेंप्ल यहाँ पे देता हूँ झाल झाल है था इस देखे एच्वन का टैक्सलाक्ट गया है रेच्टी का टैक्स्ट क्या है इसी तरह पेराग्राफ का मी सारी सेम आ गई है सारी क्या है ता हम क्या करेंगे यहां से इसको टेक्स लाइन सेन्टर हैं सारे घर कहा हैं, मैं क्यों ए чем- array- keeping के लिए भी कॉमा पी के लिए भी और ये बाकी सारी में क्या करता है कि तो इस स्पेस क्या जाती है बच जाती है इसके फाइल का साइज क्या आजाता थोड़ा सा काम होगा तो आप ने भी यहां पर देखा है कि इस तरह भी आफ css को इंप्लिमेंट कर सकते हैं अगर आज है यूनिवर्सल स्लेक्टर आयश्टिम इलेमनस उउम झीपीच यह किसके लिए करता है? इतने भी इलेमेंट्स तो यह सबके लिए, अगर आप स्टार लगाके कर देतें तो थमाम इलेमेंट्स के लिए आपको हर इलेमेंट का नम दिखना पड़ेगा. बसलों हर element में अगर आप चाहते हैं कि उसका background color blue हो तो फिर क्या होगा आप यह simple star लगाके color क्या कर देंगे blue कर देंगे तो जो भी element आएगा उसका background color क्या होगा blue हो तो star के जरीए से समझ लगी comma separated हो तो हरे के लिए वो लादा लादा space बचाने के लिए इसी तरह दो classes एक ही class के अंदर दो classes लग सकती है फिर dot का जो है न operator ठीक है dot का operator मतलब यह है कि paragraph के अंदर कोई center नाम का कोई class होगी इसमें implement करें इसको मैं ऐसे example करूँगा यह मेरे पास एक paragraph है इस पे यह स्पैन है तो पैराग्राफ क्या है यह वाला ठीक है और अगर मैं स्पैन लिको हुंगा ना यहां पैन स्पैन स्पैन का colour क्या हो है यह रेड़ लिका हुआ तो हम इस नो green suf कर देंगें है इसका कलर क्या रहा है यहां पे ग्रीन आ रहा है तो अब जहां पे भी स्पैल इस्तमाल होगा जहां पे भी स्पैल इस्तमाल होगा उसका कलर क्या होगा ग्रीन होगा यह जिदर जिदर स्पैल लगा हुआ है वहां पे उसका कलर क्या हो रहा है ग्रीड हो एंदर बार कि सिर्फ पर इसी अक्रीड ग्रीन मातिए किसी इसी का कर घूए यह फिर मैं इसको लिकुर ग्सा है पीडाट किसीगा कुराद एई शेख नोगा कै जो झाला कुई ए, तॉम फो आना का ये ठीज ए, पुम अजय तीज को जाए, ए? तो यहां पर कलास का नेम को आप लेस्टिड कर सकते हैं एलेमेंट में नेस्टिड नहीं कर सकते हैं यह पिर इसका नाब कलास है इसका नाब क्लास टेस्टिंग रखेंगा फे कि इस पैंट करेंगे तो स्पैंट का नहीं होगा इसका करण जाएगा इसके उपर क्लास लगा देंगे यह टेस्ट की क्लास इसके उपर रख देंगे ठीक है तो इसके उपर भी क्या आजाएगा इंप्लिमेंट होगा अगर आप पैराग्राफ से अठाके इसको लिखते हैं जोनों सूर्टों में यह आप कर्भी देशन मिलागा तो इसमें कमेट्स जो है कमेट्स जो है कमेट्स देने वह आपने क्या करना है आप यह यह लाज यूज करते यह किस के लिए किस मकसत के लिए होता है आकि जो बन्दा फायल बना रहे हैं जो बन्दा कोड कर रहे हैं जो दूसरा बन्दा है तो इस स्का में लाजए यह खुदा लिखा हूँ कोड बहास का बन्दा बहु ो जाता है तो इस 대 inspir jijन ने मिल जाती है कि मैंने ये कोट किस मकसद की इसमार तो अगर आप ने एक लाइन को करना हो एक लाइन में ये मैंने यूज किया तो इसके सामने ये यूज करके आप आगे कर दो ने वो दूसरा हो सुपी एच्पी में ठीक है इसमें कहता है कि आपने स्लैश यूज करनी है स्टैरिक और फिर स्टैरिक करके स्लैश को क्या कर दो इसको जितना बर्दी आप ले जाए इसके तर जो कुछ भी लिखते जाएंगे इसके दुरां इस सारे के सारक क्या आएगा कब लिखाएंगे ये कमेट आपकी रेडिबिलिटी को बढ़ाने के बढ़ लिखाएंगे तो सबसाथ ह perception मावा जिए अर ने वाल इससे में बालता है यहां पर आप इसके तर्मयान में इस इसką यहां आपको आप उपने नेप्रतेटारे do Jong- gamble means तो कि सबिखे। कि अब से क्लोज करते हैं कि इसके जहां से स्टार्ट किया है वहां से जितने मद्ध इसमें कमें डिस्प्ले नहीं होगा ऌप इवर कि यह सपैर मिग राज्ट is आग इस के फैर यह democratic अंदर परक्राइद और और इस पेंदर चुछ इस को समझाने के लिए अपने आपको सप्ट बिडाने के लिए कि बडाने के लिए कि डिनके का कूछ कंसील कि इस मकसिद ठेगे प्रियर है इसमें यह जो CSS कलर्स हैं अच्छा यह पूरी एक ठीजिए CSS कलर्स की CSS कलर्स कितने तरीकों से लगा सकते हैं इसाल के तोर पर आप लगा सकते हैं बैगरांड कलर बैगरांड की कलर के लिए से लिए तो आप चाहे बैगरांड क्लिये यूज़ कर ले चाहे लाइट का कलर नगा ले चाहे टेक्स का कलर वहीं है जो विजीा में पढ़े हो घ्ल्क वीडियो ग्राफिक डेप्टर में पढ़े हो जो कुछ पशन चेनें होते हैं अग्र के नेम आप यूज़ का सकते है जैसे यहां सियासी तक्रीरे करें तो तुमाटर का कलर भी आपका नदर आएगा, तुमाटर के फायता भी नदर आएगा साथ ही उसने कहा दिया कि इंविश में जो ले जो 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 क्या गया तुमेटो हमारे पास तो ऐसे तुमेटो जाते हैं यह बैगराउंड का कलर तुमेटो तो आप कुछ लेम्ज दे सकते हैं सारे नहीं सारे नहीं आते हैं यहां आपको लेट से वेलेबल होगी कि कितने कलर लगा सकते हैं इसी तरह आप बार्डर का लगा सकते हैं तो यह पैराग्राफ है तो पैराग्राफ में बार्डर कलर दगा तो आप लिखेंगे बार्डर कलर आप करते घरीन तो नाम यूज कर सकते जाएं कि बार्टर के बारे में पढ़ेंगे यह कर सेटेंगे इसान करेंगे वर्टर का क्या है अधार कर एंगे अधार कार कि बार्टर का का ब्रून की美味 ने तक उन्सटर मैंने रखी में डाटर तकी यह साथ आठ स्टायव रखी मैंने डून की लिघना है और यह साथ है। डून एप सब्सक्राइब आप क्या लिख सकते हैं आप इसको यू यू यूज कर सकते हैं आप आप देखें चाहे आप इनलाइन लगा लें कलर चाहे इंटर्नल लगा लें चाहे एक्स्टर्नल लगा लें कलर का तरीका का रही है बैग्राउंड कलर अगर आप लिखेंगे आर जी बी रेड ग्रीन लू यह सिर्फ तीन कलर्स हैं यूनिवर्सल कलर इनको बोलते हैं और इनी कलर से दुनिया के तुमाम बाकी कलर बनते हैं पूर्टेश्ट आप वैर्म्री और यह बार ओएंगे कलर जोते हैं यह जीरो से लेके 255 ता को जीरो से लेकर हाँ यह 255 मैक्सिमम है यहाँ पे भी आप 0 से लेके 255 ता कोई वैल्यू दे सकते हैं यहाँ पे भी आप 0 से लेके 255 ता कोई वैल्यू दे सकते हैं आप इस तरह कलर जो है ना इसमें यहाँ पे कर सकते हैं यहां पे आप देख देख देजी आज जी बीए और जी बी तो यह कलर सा कौन सा होगा यह देखिए यह आर जी भी है तो यह वाला कलर रज़ जा ठीक है उसके बाद कलर आप चेश कर लेती है यहां पे 26 zijn है डाब्स यह जीघर यह कंबीडेशंस मेड़ी ऑप जीडिल जीडियर सेломियान में में आप डे Self पुर्पर चेश पच्पन तक पिर जीड़ से लेकर जीड़ के दोसो पच्पन तक प्रす耶 जैब ச लेके दूसुपच्पन तक क्रिज़ जगा के उपर अगर आप चेंज करें, तो कितनी कंभिनेशन्स बन सकत ही उतनी कलर बन सकते हैं लेकिं इस कलर की ज़येन 0 से रफ के दिर मैं भी इसकी 10 करेड़ hai ज़नी कि अगे अगे अगर आप 0,0 कर देंगे सारे 0,0 तो वो ब्लैक कलर होगा जीतना रहादा नहीं के ब्लैक क्राइगा लिए है और अगर आप 255 करेंगे तो यह वाइट कंट अग्डीव इसमें चेंज गरते तो बैगर्ण कंटिया जाएगा वाइट तो ब्लैक से वाइट की करव का सब्सक्राइब करता है ब्लैक कलर क्या करता है जितने भी रोश्णी इसके उपर पढ़ती है सारे के सारे कलर यह जो कोई कलर जो है वह वापस नहीं बहुत है इसलिए ब्लैक कलर अब दो पर दो सारे कर दो से दो एक उजुड़ आफ़ार पर नहीं बहुत है उजो क्लर करता है सारे एफ्सार कर लेता है सिरु ग्रीन पो वापस नहीं एक है इसलिए हमें उपक्लर क्या नजर आ रहा रहा है ब्लीन क्या चीजिए कैसा पीङ्मिट है जो रोश्णी कोई इसे लिए पार आओं को जब लेता है, और उसमें से कौन सा कलर वापस बीचा है? तो मारी आओं की भी एक लिएक है एक खास साथा कलर दे सकते हैं, इसके बार कलर भी लेख सकते हैं. तो आप ये कप्यूटर विजिन जो है, ये कप्यूटर के अंदर जो वीजियेंस लगे हुएं, ये हमें क्विलर्स के बारे विजाते हैं. अब जितना मरदी अच्छे से अच्छा कलर दुना लें, इसी तरह मारे कान एक खास फ्रिकृंसी सुन सकते हैं इसे ज्यादा, आप एक खास फ्रिकृंसी ताक मेरी बात सुन सकते हैं, उसके बात फ्रिकृंसी के बात हैं, जैसे जैसे आप ग्रो कर रहे हैं, आप मेरी बात वुद्ध सकते हैं कोरकर का क्या करते हैं कोर्ट दे सकते हैं कैने हैं को जो était जो पहले दो इसकी शे डिजेट पर के शेडिसेंगर für पहले दो घयो करते हैं ये दो इन कूष करते और ये समस्ट तो यह 00 से start होते हैं और FF तक जाते हैं आपने hexadecimal number system बढ़ा हुआ है तो पहला 0 है दूसरा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, A, C, D, E, F, hexadecimal number system ठीक है यह अब आप लोग second subject पढ़ेगे, semester पढ़ेगे उसमें आपको इसकी समय लेगी clear है? तो यह color combination भी दे सकते हैं लेकि इसमें आपने 0 से लेके F तक यहाँ इस जगह पे 0 से F तक इस जगह पे 0 से F तक इस जगह पे 0 से F तक यह कोई और color नहीं दे सकते हैं तो यहाँ पर आप G नहीं लेख सकते हैं, H नहीं लेख सकते हैं, A से F तक यह 0 से 9 तक, 0 9 जगह एक एक कोई भी नंबर दे और वो 6 डिजिट पर मुश्क्रमेल लेगे वो नंबर कितने डिजिट पर मुश्क्रमेलों? पर तेक्षे डियेट पर मुछ को आप यह पर शेयर आप जो मर्दी यहां पर भी पर अपर फिर उसके बाद है एच एलेस एच एस एच एस एच एच एस अपर आप यू सेच्यूरेशन लाइट अब यह देखें यू आप 0 से 205 तक दे सकते हैं कितने तक इसकी यू कितने तक है और सेच्यूरेशन परसंटेज में आएगी लाइटनेस जीरो लाइटनेस का मतलब है कोई लाइट नहीं है लाइगे ठीक है तो जो पहला कलर होता है यह असल में कलर 356 तक कलर लेके जाता है फिर सेचुरेशन इसमें चेंज करता है अपनी और फिर उसके बाद तो यह सेचुरेशन भी क्या करता है यह सेचुरेशन कहा से लिए जीरो से 255 तक जाती है तो इसको परसंटेज में करवर्ट किया हुआ सेचुरेशन है और यह क्या है लाइट लेस्ट तो इसको आप परसंटेज में लिखे गए तो कलर के भी समझ कुछ लगी है इसमें इसी तरह बेटा आर जी बी ए रेट ग्री लूब और इस्पेक्ट रेशो और क्या है यह जीरो से वन के तरिम्यान होती है यह असर में उसकी जो है इसको अब बोल ले इस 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 तो एक और वर्ड भी होता है इस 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 तो जीरो से लेके वन तक जीरो ट्रास्पेरेंसी का मतलब है बिरकुली प्लैक वन ट्रास्पेरेंसी का मतलब है विल्कुल क्लियर हो जाते है यह नहीं को शीशा बन जाते है दूसरी तरह से हम देख सकते हैं इतना शीशा ट्रास्पेरेंट होगा zero transparency होगी तो शीशे के दूसरी तरह हम नहीं देख सकते है ठीक है तो transparency zero से one के तरम्यान में आपने रखने है zero point one, zero point two three, four, five, six, seven, eight nine, one point zero ठीक है इससे कम या ज्यादा नहीं देनी है तो इसी तरह जो hue situation और lightness है इसकी भी transparency जो है ना वो दे सकते है इसको वैसे बोलते alpha है alpha असल में इसकी transparency को शो करते है तो colors आप क्या कर सकते है different अंदास से इसके color दे सकते हैं